हेलो बेटों, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। तो हम लोग आज बात करेंगे Class-12th physics में बेटा जो चैप्टर है एसी, उसके अंदर बेटा हम लोगों ने रेजोनेंस कंडीशन देखा था कि resonance condition for series LCR circuit क्या होता है, ठीक है। जिसके अंदर बेटा हम लोगों ने करंट के एम्पलीफिकेशन यानी I max के बारे में जानने की कोशिश करी थी। जब बेटा जब उसको हम लोग ग्राफ के ऊपर प्लॉटिंग करते थे, जब उस रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की प्लॉटिंग करेंगे तो आखिर उसके अंदर क्या सीन होगा, उसका ग्राफ का फॉर्मेशन कैसा होगा, और जो उस ग्राफ जो जो उसका ग्राफ बनेगा बेटा, करंट का जो ग्राफ बनेगा उस कर्व की रेजोनेंस की वैल्यू कितनी होगी, यानी वो कर्व बेटा कितना शार्प होगा, कितना स्ट्रांग होगा वो कर्व, वो डिसाइड करेगा बेटा ये q factor, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे बेटा कि q factor क्या होता है, तो आप कहेंगे जब जो शार्पनेस ऑफ द कर्व बताए, यानी कि ऐसा ऐसी ग्राफ जो कर्व की शार्पनेस बताए, यानी ग्राफ की शार्पनेस बताए, यानी करंट की वैल्यू को बताए कि करंट की वैल्यू कितनी हाई है, कितनी लो है, फिगर के फॉर्म में बेटा उसको रिप्रेजेंट कर सके, तो इस तरह के बेटा फॉर्म को हम लोग कहते हैं q factor. और q factor केवल एलसीआर सर्किट के अंदर ही एग्जिस्ट करता है, यानी जहां पे बेटा रेजोनेंस कंडीशन आता है वहीं पे हम q factor की बस बातें करते हैं बेटा, ठीक है। तो शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस, यानी इससे पहले जो हमने रेजोनेंस कंडीशन पढ़ा था उसी की शार्पनेस के बारे में जानेंगे, वो कितना तीव्र है, कितनी इंटेंसिफाइड है, किस पॉइंट पे हाई है, किस पॉइंट पे लो है, इन सब बातों को बेटा इसके अंदर जानेंगे। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखेंगे बेटा कि यहाँ पे हमने आपके सामने दो ग्राफ बना कर रखे हैं, ठीक है। अब उन दोनों ग्राफ को जानने से पहले सबसे पहले हम लोग क्वालिटी फैक्टर के बारे में जान लेते हैं बेटा। तो क्वालिटी फैक्टर है क्या? तो क्वालिटी फैक्टर एक ऐसा एक ऐसा तरह का ग्राफ है, रिप्रेजेंटेशन करने का तरीका है जो किसी भी रेजोनेंस की क्वालिटी को रिप्रेजेंट करता है बेटा, किसी भी रेजोनेंस के पार्ट को वो इंडिकेट करता है, सिंबलाइज करता है और बताता है, हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन प्रदान करता है अपने चार्ट के द्वारा, जिससे हम जान पाते हैं कि कोई भी जो एलसीआर सर्किट है उसकी जो करंट की जो पीक वैल्यू है, जो मैक्सिमम वैल्यू या मिनिमम वैल्यू है, वो किस किस एंगुलर फ्रिक्वेंसी पे या किस किस रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी पे निकल के हमको मिलेगी, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हो बेटा q factor हमने यहाँ पे मेंशन करा, यहाँ पे दो ग्राफ भी दिखाया है। तो पहले ग्राफ आप देख सकते हो बेटा कि जब ओमेगा की वैल्यू यानी जब एंगुलर फ्रीक्वेंसी की वैल्यू रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी के बराबर हो, यानी ओमेगा के बराबर हो, उस समय हमारे सामने तीन तरह के कर्व नजर आ रहे हैं। तो जब रेजिस्टेंस बेटा कम होगा तो उस समय करंट की वैल्यू क्या होगी, हाई होगी, क्योंकि हमें तो पता है भाई कि जब रेजिस्टेंस की वैल्यू हाई करेंगे हम तो करंट की इंटेंसिटी हमेशा हमको लो मिलेगी, ठीक है।
लेकिन जब high intense high resistance create होगा तभी तो large amount of current drawn होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बेटा कि जब एंगुलर फ्रीक्वेंसी की वैल्यू रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी के बराबर हो, यानी कि इसके इक्वलाइज हो, उस कंडीशन में जो आई नॉट की वैल्यू बेटा, जब रेजिस्टेंस कम हो उस समय आई नॉट की वैल्यू सबसे पीक वैल्यू पे जाएगी, यानी सबसे ऊपर की तरफ से होकर जाएगी। अगर मॉडरेट रेजिस्टेंस हो तो वो आप मीडियम वाला ग्राफ देख सकते हो, और सबसे जब हाई रेजिस्टेंस हो उस समय आप करंट ग्राफ यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये बेटा कर्व आप दिखा रहा है कि अलग-अलग रेजिस्टेंस की कंडीशंस में किस तरह के कर्व यहाँ पर रिप्रेजेंट करके आ रहे हैं, ठीक। फिर बेटा उसके बाद सेकेंड जो पार्ट दिखाया हमने, सेकेंड वाले पार्ट में दिखाया है कि जब एक एंगुलर फ्रीक्वेंसी को हमने ओमेगा वन लेट करा था तो उस समय करंट की वैल्यू निकल के हमको मिल रही थी कितनी, उस समय मिल रही थी हमको E naught by root two R, यानी कि जो भी ई नॉट की ई एम एफ की जो वैल्यू आ रही थी, करंट की जो वैल्यू थी बेटा, वो रूट टू को से डिवाइड करना पड़ा, one upon root two times थी बेटा। कहने का मतलब कि इसकी वैल्यू थी वन अपॉन, यानी आई बिकम्स बेटा one by root two times its angular frequency, यानी जो भी उसकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी थी उस एंगुलर फ्रीक्वेंसी के वो one upon root two times हो जाती थी। किसके वजह से, जब हम अलग अलग फ्रीक्वेंसी पे एंगुलर फ्रीक्वेंसी पे उसको टेस्टिंग करते थे। तो ओमेगा वन पे हमने चेक करा तो हमें मिला बेटा E naught upon root two R. चाहे आप ओमेगा वन पे चेक कर लो या फिर ओमेगा टू पे चेक कर लो, आपको दोनों कंडीशन में one upon root two times angular frequency हमें करंट मिल रहा है। लेकिन जब हम यही एंगुलर फ्रीक्वेंसी को बेटा जब रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी के बराबर रखते हैं, जब रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी पे चेक करते हैं तो हमें मिलता है उस केस में सबसे मैक्सिमम करंट कितना बेटा, I naught is equal to E naught by R. तो ये चीज हमें देखने को मिल रहा है बेटा कि जब भी हम रिजोनेंट फ्रीक्वेंसी का प्रयोग करते हैं उस कंडीशन में सबसे मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट हमको निकल के उसमें से आता है। और ये जो बेटा ओमेगा वन से ओमेगा टू के बीच में जो गैप है ना, आप देख सकते हो ये ओमेगा वन और ये ओमेगा टू के जो बीच में ग्राफ में गैप है, इसको बोलते हैं बैंड विड्थ। क्या बोलते हैं इसको, बैंड विड्थ, यानी उसको बैंड बोलते हैं और विड्थ का मतलब कितना उसके बीच में स्पेस है। तो ये स्पेस बेटा टू डेल ओमेगा, यानी इस स्पेस को टू डेल ओमेगा का फॉर्म रिप्रेजेंट कराया गया है। तो यहाँ पे बेटा जो, जो नया क्वालिटी फैक्टर का एक डेफिनेशन निकल के आता है वो आता है कि the ratio of resonant frequency upon bandwidth, यानी कि जो भी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है, जि-, जिस रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पे हमको मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट निकल के आ रहा है, यानी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी अपॉन बैंडविड्थ, यानी उस दो, अ, एंगुलर फ्रीक्वेंसी के बीच में जो बेटा गैप है, जो बैंड, जो विड्थ क्रिएट हो रहा है, उसका जब हम रेशियो निकालते हैं इसी को बोलते हैं बेटा हम लोग क्वालिटी फैक्टर, ठीक है। अब ये क्वालिटी फैक्टर को बेटा जब फर्दर हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास एक वैल्यू निकलती है जिसको कहते हैं ओमेगा आर, जो कि एक, अ, आप बेटा एक रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है, इंटू एल अपॉन आर, ये वैल्यू आपको निकल के बेटा आती है। और इसको ले लेते हैं हम इक्वेशन नंबर वन। इसको इक्वेशन नंबर वन लेने का कारण इसलिए बेटा क्योंकि इसकी आवश्यकता हमको फिर आगे पड़ने वाली है, ठीक है। Further देखेंगे कि जो हमारा रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी बेटा वो है one upon root L C, जो कि हम लोग इससे पहले भी देखते हुए आ रहे हैं, ठीक है। फिर हम लोग देखते हैं कि जो इसका जो, जो इसके यूनिट्स हैं, वो जो इसका एमएलटी यूनिट्स की बात करोगे तो ये डायमेंशनलेस होते हैं भाई, जैसा कि ये रेशियो है और हम रेशियो किसका निकाल रहे हैं बेटा, एंगुलर फ्रीक्वेंसी का ही रेशियो निकाल रहे हैं। तो भाई एंगुलर फ्रीक्वेंसी ने फ्रीक्वेंसी का जो एसआई यूनिट होता है वो सेकंड होता है, और सेकंड से सेकंड आपस में जब कट जाएंगे तो क्या बचेगा बेटा हम लोग का, हम लोग कुछ बचेगा ही नहीं, ठीक है, हम लोग कुछ बचेगा ही नहीं। और सॉरी फ्रीक्वेंसी की बेटा एसआई यूनिट होती है हर्ट्ज, और हर्ट्ज से हर्ट्ज जब आपस में कट हो जाएंगे तो यहाँ पे फिर भी मतलब बाय डिफॉल्ट देखो तो कुछ बचने वाला है नहीं, इस वजह से वहां पे यूनिट की बात वहां पे हम नहीं करते हैं, ठीक है, इसलिए बेटा डायमेंशनलेस है, ठीक है। फिर आगे देखते हैं कि अभी एक और बेटा क्यू की फॉर्म, क्यू का हमको फॉर्मूला निकल के आ गया कि जैसा भी हमने देखा कि रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी अपॉन बैंडविड्थ को हम लोग क्वालिटी फैक्टर बोल रहे हैं बेटा, q factor जिसको कहते हैं, ठीक है, क्वालिटी फैक्टर या, अ, RESONANCE of curve बोल रहे हैं। लेकिन बेटा एक और चीज है, the ratio of voltage drop, यानी कि जब हम किसी सीरीज एलसीएल सर्किट को जब हम लोग कनेक्ट करते हैं बेटा ईएमएफ से, तो जो भी वोल्टेज ड्रॉप होगा उसके इंडक्टर से या फिर कैपेसिटर से, वो at resonance to the applied voltage, यानी वो बेटा रेजोनेंस पे होगी, उसकी वैल्यू रेजोनेंस पे हमको प्राप्त होगी जब हम उसके ऊपर EMF E is equal to E naught sine omega T का प्रयोग जब वहां पे करते हैं, ठीक है। तो ये कंडीशन बेटा निकल के यहाँ पे इस वाले पॉइंट से निकल के आती है कि हमें ये भी पता चलता है कि जो भी वोल्टेज इंडक्टर और कैपेसिटर के क्रॉस घटा है यानी कि ड्रॉप हुआ है वो at resonance to the applied voltage, और आप रेजोनेंस पे वो अप्लाइड वोल्टेज क्या बेटा बराबर है। तो यहाँ पे बेटा एक फॉर्मूला जो हमने अभी अभी उसको मैंने आपको बताया कि रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की value one upon root L C, squaring both the side करा हमने, तो फिर हमने एल को इसके पास एक बार ओमेगा के पास ले लेते और एक ओमेगा इसके पास डाल दिया, तो हमें omega L is equal to one upon omega C मिल गया, जो कि फर्दर रिलेशनशिप है। जब हम इंपिडेंस की बात करते हैं बेटा गौर करना, जब हम इंपिडेंस की बात करते तो उस समय एक कंडीशन था एक्सएल माइनस एक्सी, अगर आपको याद हो तो, और एक्सएल की वैल्यू बेटा ओमेगा एल और एक्सी की value one upon omega C is equal to zero आती थी। जब केस होता था हमारा कंडीशन फॉर रेजोनेंस की बात करते तब बेटा ऐसा केस क्रिएट होता था, वही क्रिएट हमने फिर से ला दिया है, ठीक है। उसके बाद देखो बेटा, अगर गौर करो बेटा कि अगर ये चीज आपको समझ में नहीं आ रही तो इससे पहले जो रेजोनेंस कंडीशन है उसे जरूर आप ये एपिसोड देखो, और वो भी समझ में नहीं आ रहा तो उससे पहले जो सीरीज एलसीएल सर्किट है वो वाला भी एपिसोड देखो, तब जाके ये बेटा सब आपस में लिंकेड है ना ये, इसलिए आप पुराने वाले वीडियोस देखोगे तभी वो चीजें समझ में आएंगी कि हाँ ये कैसे हो रखा है, ठीक है। फिर आगे जब बढ़ते हैं बेटा तो एबव रिलेशन, यानी जो हमने एबव रिलेशन ये सभी हमने तीन पांच तीन कपिया काम किया है, उसमें हमने देखा कि बेटा कि जो हमारे पास है कि, अ, Q is equal to, अ, हमारे सामने ना Q is equal to omega R L by R बेटा, omega R L by R है, ठीक है। और वहां पे हम देख सकते हैं कि जो L की वैल्यू बेटा, ठीक है, अब वहां पे ओमेगा आर एल की जगह पर हम लिख सकते हैं बेटा one upon omega R C, यानी कि ओमेगा आर एल की जगह पे बेटा one upon omega R C इन दोनों इक्वेशन में तो पुट कर दे तो हमें मिला one upon omega R C into R, क्योंकि आर भाई पहले से वहां मौजूद है, ठीक है। फिर फर्दर वन बाई are जब बाहर कर दिया तो one upon omega R C को बेटा लिख सकते हैं root under L by C, और इस तरह से क्यू की value one upon R root L by C condition generate होकर निकल के आती है। और यही है बेटा हमारा रिक्वायर्ड, मार्कर नहीं चल रहा बेटा, यही है हमारा रिक्वायर्ड फॉर्मूले जो हमें जरूरत है, यानी जो क्वालिटी फैक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर आपसे बेटा क्वालिटी फैक्टर के बारे में अगर कोई भी एक भी सवाल बोर्ड्स के क्वेश्चंस में आए तो आपको फाइनली यही काम करना है। तो बजाय इसके बीच, इसके बीच में बेटा एक डेरिवेशन है बहुत लंबा चौड़ा, मैंने करा कि उसको शॉर्टकट करके आपके सामने दिखा दिया कि अगर आपके सामने ये टॉपिक q-FACTOR के बारे में पूछा जाए तो आपको ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता ना पड़े, आप तुरंत इस तरह की चीज़ें लगाएं और आप अपने काम को आसान कर सकते हैं बेटा, ठीक है। तो ये सब चीज थी बेटा क्वालिटी फैक्टर। अब दिमाग में एक बात जरूर आ रही होगी कि आखिर ये quality factor, quality factor, quality factor है यार, समझ में नहीं आ रहा हो क्या रहा है, इसका कुछ यूज यूज है कि बस भौकाल ऐसे हो रहा है। लेकिन बेटा भौकाल नहीं है, ठीक है। इसका यूज क्या है, ट्यूनिंग ऑफ रेडियो रिसीवर। तो जैसा कि अगर आप लोग तो नए जमाने के हो, पबजी सब्जी वाला काम चलते होगा मोबाइल पर, लेकिन उससे काम नहीं बेटा, थोड़ा सा पहले समझ जाओगे तो लोग रेडियो का प्रयोग करते थे और सुबह शाम जैसे घर के जो बूढ़े बुजुर्ग लोग होते थे वो रेडियो लेके और ऐसे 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 बैंड घुमाते रहते थे ऐसे। और अभी तभी कभी गौर करना बेटा, रेडियो में एक स्क्रीन टाइप होता था, उसमें सुई होती थी, वो सुई ऐसे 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 नचती थी, यानी ऊपर जाती थी नीचे आती थी, जब ऐसे ऐसे ट्यून किया जाता था, कहते थे ट्यूनिंग हो रही है बेटा। क्या कहते थे, ट्यूनिंग हो रही है। ट्यूनिंग करने का मतलब क्या है कि जब हम उस बैंड को घुमाते थे तो in the presence of LCR circuit की वजह से जो आसपास की जो फ्रीक्वेंसी बेटा, जो आसपास की, जैसे कि मान चलो कि हम यहाँ पे हैं तो मान लो जो, जो बनारस की फ्रीक्वेंसी है, जो पटना की फ्रीक्वेंसी है, जो इंग्लैंड की फ्रीक्वेंसी, जो एफएम फ्रीक्वेंसी है, वो फ्रीक्वेंसी हमारे आसपास गुजर रही है। और जब हम उस बैंड को घुमाते हैं तो उस वोल्टेज से आके कनेक्ट होता है बेटा, ठीक है, उस वोल्टेज से आके कनेक्ट होता है। और कनेक्ट होने के बाद क्या होगा, कनेक्ट होने के बाद वो चीजें करेंगे क्या, वो करेंगी उससे आपस में लिंक करेंगे और लिंक करके q-FACTOR को मेकअप करके बेटा उसको कन्वर्ट करेंगी वो ऑडियो में, और वो ऑडियो हमको रेडियो के माध्यम से सुनने में आता है और पता चलता है कि ओ हाँ हाँ पकड़ लिया पकड़ लिया पकड़ लिया, आवाज आ रहा है, मैच आ रहा है, एकदम गाना मस्त चल रहा है, हवा महल चल रहा है, समझे बेटा। तो ये होता है कि ट्यूनिंग ऑफ रेडियो रिसीवर में ही q-FACTOR का सबसे ज्यादा प्रयोग होता है। तो अब सोचोगे कि सर ये तो पुरानी बातें हो गई भाई कि आप पहले रेडियो का प्रयोग करते थे, लेकिन नहीं बेटा, जैसे कि आपको पता है कि सैटेलाइट्स हर जगह उपलब्ध नहीं है। जैसे कि मान चलो जो हम लोग की आर्मी है या किसी और भी देश की जो आर्मी है, जो एयरफोर्स है, जो जो डिफेंस है, वो हर जगह सैटेलाइट का प्रयोग नहीं कर सकते, यानी सैटेलाइट फोन्स का प्रयोग नहीं कर सकते, इसलिए रेडियो सिग्नल्स का प्रयोग करते थे, अभी भी करते हैं अपने इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करने के लिए, क्योंकि इसके लिए सैटेलाइट लगाने की जरूरत नहीं है, पैसे लगाने की जरूरत नहीं है। हमारा जो एटमॉस्फेयर है बेटा उसके अंदर एक लेयर जिसको कहते हैं आयोनिक, आयनिक जो लेयर है बेटा, आयन्स, आयोनोस्फीयर जिसको कहते हैं, वहीं से जाती है, रेडियो से टकराती है और वापस हमारे पास आ जाती है। तो हमें टावर्स की कुछ खास आवश्यकता नहीं पड़ती जो बहुत ही स्पेसिफिक हो सिग्नल ट्रांसफर करने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से डिफेंस सिस्टम में भी हम इस सिस्टम का प्रयोग करते हैं और आज भी डिफेंस में बहुत कारगर है ये रेडियो ट्यूनिंग सिस्टम, ठीक है। इस वजह से हम कह सकते हैं Q factors are most important applications of our defence and security for our country, ठीक है। तो ये चीजें बेटा ये निकल के आती है और यहीं पर जाता है बेटा q factor समाप्त, ठीक है। नेक्स्ट जो बेटा हम लोग पढ़ेंगे आगे, वो हमको लगता है बेटा कि हम लोग पढ़ेंगे इसके बाद आपको ये हो जाता है बेटा समाप्त, ठीक है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन उससे पूछना हो तो हम हमारे व्हाट्सएप चैट में या फिर Comment बॉक्स में आप मेंशन कर सकते हैं, हम लोग पर्सनली आपसे मिला जाएगा और आपके प्रॉब्लम्स को दूर किया जाएगा, ठीक है बेटा। फिर देख लेते हैं बेटा हम लोग आगे जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे power in an AC circuit, यानी जो नेक्स्ट एपिसोड आएगा बेटा वो आएगा power in an AC circuit, यानी एसी सर्किट में कितना पावर कनेक्ट होता है, कितना पावर कलेक्ट उसके अंदर होता है, कितना पावर वो यूज करता है, ये चीजों को बेटा हम लोग जानने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। चलते हैं बेटा, जय हिंद।